जय श्री कृष्ण। आज हम बनाएँगे करेले, जिनमें बिल्कुल भी कड़वाहट नहीं होगी और ये बहुत ही टेस्टी और चटपटे बनकर तैयार होते हैं। ये इतने टेस्टी लगते हैं कि बच्चे भी आराम से इसे खाएँगे। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ये मैंने लिए हैं करेले, इन्हें धोकर पोंछ कर ले लिया है, छीलना नहीं है इन्हें, बस हम सीधा इन्हें काटेंगे। गोल गोल इन्हें हम काट लेंगे। पतला पतला काटना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं काटना है। ये देखिए, बस इतना पतला काटना है इन्हें, बस इतना ही रखना है। इसी तरह हम सारे अपने करेले गोल गोल काट लेंगे। ये देखिए, सारे कट गए हैं। अब हम लेंगे आलू। आलू को भी एक बड़ा आलू लिया है मैंने, इसे भी छोटे टुकड़ों में काट लिया है और दो बड़े प्याज लिए हैं। प्याज को हम मोटा मोटा काटेंगे। ये देखिए, इतना मोटा काटेंगे, पतला नहीं करना है, थोड़ा मोटा ही रखेंगे इसे। अब एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और तेज आंच में हम अपने करेले फ्राई करेंगे। तेज आंच रखनी है, तेज आंच पे दो या तीन मिनट बस इसे फ्राई करना है। दो तीन मिनट में ही ये हमारे फ्राई हो जाएंगे। ये देखिए, अंदर से ब्राउन हो गए हैं, मतलब हमारे ये हो गए हैं। बस अब हम इन्हें निकाल लेंगे। ये देखिए, बस इतना ही करना है, बहुत ज़्यादा काला नहीं करना है इन्हें जलाकर, हल्का फ्राई करना है। दो से तीन मिनट इन्हें फ्राई ही करना है ताकि ये पक जाए अच्छे से, कड़वापन चला जाए इनका। अब हम अपने आलू फ्राई करेंगे। इसमें आलू को मीडियम आंच में फ्राई करेंगे ताकि अंदर तक पक जाए और ब्राउन भी हो जाए। ये देखिए, मीडियम आंच पर इसे हमें फ्राई करना है। हमारे आलू भी हो गए हैं। अब हम इसमें अपने प्याज फ्राई करेंगे। ये मोटा मोटा काटा है प्याज, इसे भी हम फ्राई करेंगे। इसे भी बहुत जलाना नहीं है, लाल नहीं करना है, बस हल्का सा फ्राई करना है। और इसमें अब डालेंगे दो मिर्चियाँ स्लिट करके डाली हैं। इसी के साथ प्याज के साथ मिर्चियाँ भी फ्राई कर लेंगे। बस ये हमारा प्याज भी फ्राई हो गया है, इतना ही फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है। इसे भी तेज़ आंच में हमने निकाल लिया है। एक किचन टॉवल में इसे निकाल लेंगे ताकि इसका तेल भी सोख जाए। अब हम फ्राई करेंगे अपने मूंगफली के दाने। आधे कटोरी मूंगफली के दाने लिए हैं, इन्हें भी तेज़ आंच में फ्राई करेंगे, तुरंत हो जाएंगे ये भी। अब एक बर्तन में हम सारे अपनी चीज़ें मिला लेंगे। करेले, आलू, प्याज सब एक साथ हम मिला लेंगे इसमें। देखिए, प्याज भी डाल देंगे इसमें। अब इसमें हम डालेंगे काली मिर्च, दो चुटकी काली मिर्च डालेंगे। काली मिर्च बहुत अच्छी लगती है, इसमें कड़वाहट नहीं आएगी। अब ऊपर से डालेंगे हरा धनिया।
हरा धनिया के बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, बहुत थोड़ा सा काला नमक डालेंगे। अब इसमें डालेंगे नींबू। नींबू तभी डालिए जब आप खाने जा रहे हो तुरंत, ताकि ये कुरकुरे रहें सारा हमारे करेले। अब इसमें डालेंगे सफ़ेद नमक थोड़ा सा। अब इसमें हम मिला देंगे अपनी मूंगफली। ये सब कुछ एक साथ मिलाकर ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है, तैयार हो गया हमारा करेला। इसमें बिल्कुल भी कड़वाहट नहीं होगी और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुए, एकदम चटपटे हैं। इन्हें दाल रोटी के साथ खाइए आप, बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिए। Thank you.